चुनाओ आयोग के निर्देश अनुसार कोवीड टीका करण के बढ़ते तथा कोवीड नियंतर करने के लिए दिलादिकारी विजय किरन आनंद की अध्याष्ता में एनेकसी भावन के सभागार में एमो आईसी स्वाथ सिभाग की टीम की बैठक की गई जिसके संबन में दिलादिकारी विजय किरन आनंद ने बताया कि स्वाथ सिभाग एवम एमो आईसी के साथ लगातार बैठक चल रही है कोवीड टीका करण शथ परतिशत फस्डोज और असी परतिशत सेकंड डोस पूर क करने के लिए चुना आयो के निर्देश पर बैठक की जा रही है उन्होंने बताया कि अच्छा परदाशन हो रहा है जनपद में करीब 84 प्रतिशत फस्डोज टीका करण की परगति की जा चुकी है और अगले 10 दिन में 100 प्रतिशत पूरा करेंगे इस उसर पर एडियम सिट अर्टिक है और कुके रहे हैं धूरा करेंगे यह को कॉलेग्स को मिलकर शिवे दरना है तो वो भी क्लस्टर में आप कर सकते हैं सदम्सुलता आपको है पूरी तरह के केंजी में तो होना था है वोबस्ता सामंधेस बैठना नहीं इनके साथ अच्छा समझ में हो रहे हैं हमें में पूरी तरह जोजवर्चिक बेगा है अब यहीं सेक्र में जो हमारे इंटर कॉलेज बिगनिक कॉलेज है पड़ी संक्या में है चाहिक पोचिक इस्टूर लेगे शेक्रिक संथाएं हैं अच्छी टेक्निक, बिगनिक कॉलेज, नीची, सिस्केर जवर्च, सीमो साथ और उगी टीम कॉलेज़ेश की लेज्स प्रमदो को मभाई नंबर सब डाल जीएगे एडियम साथ और मैं आपके जोगलग है एडियर्शिती पंद्रा से सत्रा के बीच में काफी लोग बहुत धर्य हुरे हैं, जी आचा नहीं है, उनको बताना है, आपको कम्यूनिकेटी नहीं कर पा रहे हैं, अभी तद्र एमाइजी का लियर्शिक नहीं नहीं अगे ले जाएंगे, उसी संदर में एक बैठा काहूद की गई थी और उसी के संदर में सारी चिकसादिकारी करते थे, जिसमें जिला दिकारी महद है, मैं और हमारी DPMU की टीम ने भाग लिया था, ये तो जो हमारे MOICS और स्वास टीम के साथ लगातार बैठा के चल रही हैं, कोवेट टिका करण के शत्परतिशत पर्स डोस और 80% से ज्यादा सेकेंड डोस पूर्ण करने के लिए, जो मान्य चुनावायों का निर्देश है, उसकी क्रम में ये समिक्षा बैठा के प्रतिदिन ली जा रही हैं, और अच्छे प्रदर्शन हो रहा है, अभी हमारे जन्पन में करीब 84% फर्स डोस की प्रतिदिन होई है, और अगले 10 दिन में प्रतिशत हम लोग पूरा कराएगे